हमीरपुर जन्पत के इंडियन बैंक में अधार कार्ड बनाने के नाम पर हित गिराहियों से कर रहे मनमानी वसूली मनेजर से की गई सिकायत वही गिराकों का रोफ है कि इंडियन बैंक मनेजर और अधार कार्ड आफरेटर की मिली भगत से हो रही मनमानी वसूली पूरा मामला उत्तर प्रदेश के हमीर पुट जन्पत का है जहां सासन द्वारा चलाई जा रही तमाम योजनाओं और विभिन कार्यों के लिए अधार कार्ड की अवसकता होती है इसी के चलते सभी के पास अधार कार्ड होना अनिवार है जिसका फाइदा बैंकों में चल रहे अधार सेंटर के संचालक उठा रहे हैं अधार केंदर संचालक नया अधार कार्ड बनाने के नाम पर एवं अधार कार्ड अपडेट करने पर बायोमेट्रिक अपडेट कराने के नाम पर मनमानी वसूली कर रहे हैं मामला राट छेत्र के इंडियन बैंक में संचालेत अधार कार्ड किंद्रका है जहां पर हिद्गराईयों से नया अधार कार्ड बनवाने के नाम पर एवां अपडेट अधार कार्ड करवाने के नाम पर 200 रुपे से 300 रुपे की जमकर वसूली की जा रही है लोगों ने जब इसका विरूद किया तो अधारकार आपरेटर ने खुले आम 200 रुपे की मांग करता नजराया और 200 रुपे ना देने पर लोगों को कल के लिए टेरा दिया जाता है जिसमें लोगों को बार बार आने जाने में परेशानी के सामने करना पड़ता है जो लोग 200 रुपे दे देते हैं उनका अधार कार्ड तुरंद बना दिया जाता है यहां पर जो लिखना चाहिए कि निसरो के पंदा कितना अपडेट में लगना है कितना एक आपडेट में अधेशार करा रही है अठेशिक का नाम आ में और बी और कराया कि आपडेट करус होइद जब औसे थे आपडेट करण करुवाए वसमें अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हाँ बेल आइकोन दबाना ना भूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुँचे तुरंद आप हमें इंस्टा, ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलू कर सकते हैं